महाराष्ट्र के रत्नागिरी में ऐसा क्या हुआ कि मुस्लिम समाज के लोगों ने RSS का अल्लाहु अकबर के नारों से विरोध किया और फिर हिंदुत्व भीड़ द्वारा देर रात मचे उपद्रव को क्यों मीडिया की खबरों ने किनारा कर दिया और इस सब का होने वाले महाराष्ट्र के चुनाव पर क्या परिणाम होगा, जानेंगे आज के वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है जीशान कास्कर और आप देख रहे हैं स्पॉटलाइट। रत्नागिरी की डिटेल खबर भी आपको देंगे, लेकिन उसके पहले ऐसी खबर है कि नवंबर की 20-22 तारीख तक महाराष्ट्र के चुनाव संपन्न होंगे, यानी कि अब केवल एक महीने भर का वक्त बचा है देश के सबसे अमीर राज्य के चुनाव होने में। ऐसे में राज्य में सांप्रदायिक तनाव पैदा करने वाली घटनाएं बढ़ गई है। ये अपेक्षित था क्योंकि भाजपा के लोकसभा में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद खबर आई थी कि भाजपा अब अपने हार्डलाइन हिंदुत्व के एजेंडे को ही आगे बढ़ाएगी। हिंदुस्तान टाइम्स में छपी खबर में लिखा था कि सकल हिंदू समाज नाम की इस नफरती संस्थान के कार्यक्रम फिर से शुरू होंगे, जिनमें लव जिहाद, लैंड जिहाद जैसी चीज़ों का झूठा प्रचार किया जाएगा और नितेश राणे और गोपीचंद पडलकर जैसे छोटे नेताओं को इस सकल हिंदू समाज की कमान दी जाएगी। नितेश राणे महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री नारायण राणे के बेटे हैं। वो अपने आप को कोकण इलाके से आने वाले सबसे बड़ा नेता मानते हैं और उसी कोकण को नितेश राणे एक लैब के जैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। बार बार कोकण के शहरों और गांव कस्बों में सांप्रदायिक तनाव बढ़ाने वाली कुछ वारदातें घटी है, जिनका सीधा संबंध सकल हिंदू समाज के लोगों से है। रत्नागिरी में हुई घटना में सकल हिंदू समाज का सहभाग नहीं था। ये घटना RSS के एक कार्यक्रम के दौरान घटी। विजयादशमी के दिन RSS अपनी सभी शाखाओं में संचालन का कार्यक्रम करती है। इस साल भी ऐसा ही कुछ रत्नागिरी शहर में हुआ। पीटीआई की खबर के मुताबिक RSS का मार्च कीर्ति नगर से कोकण नगर इलाके में घुस गया। कोकण नगर एक मुस्लिम बहुल इलाका है और यहाँ एक उर्दू मीडियम स्कूल के बाहर शाम के छः बजे के करीब RSS का संचालन कर रहे लोग पहुंच जाते हैं। पीटीआई में छपी खबर में इसका जिक्र नहीं है कि पुलिस द्वारा कोकण नगर में संचालन करने की अनुमति नहीं दी गई थी, यानी RSS के लोग बिना परमिशन ऐसे इलाके में घुसे जहां मुस्लिम लोक संख्या ज़्यादा है। जैसे ही RSS वाले लोग कोकण नगर पहुंचे, कुछ मुस्लिम युवकों ने वहां अल्लाहु अकबर के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिसके बाद RSS के लोगों की धार्मिक भावनाएं को ठेस पहुंची, ऐसा कहा गया। इसके बाद दोनों गुटों के बीच गर्मा गर्मी हुई और पुलिस द्वारा सब शांत कर दिया गया। पुलिस ने आश्वासन दिया कि सभी कोकण नगरवासी अपने घरों में चले जाए, लेकिन रात के अंधेरे में लगभग दो बजे के करीब कथित तौर से डेढ़ सौ से दो सौ लोगों का एक जत्था कोकण नगर की तरफ बढ़ता है और वहां कुछ घरों पर भी पथराव कर देता है। पुलिस ने इस मामले में दो एफआईआर दर्ज की है, जिसमें हिंदू भीड़ में आए तीन लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है।
नाम ना बताने की शर्त पर एक स्थानीय नेता ने हमें कहा कि पुलिस न्यूट्रल होकर काम कर तो रही है, लेकिन कई मासूम लोगों का नाम भी एफआईआर में लिख दिया है जिनका कोई कसूर नहीं था। रत्नागिरी में सिर्फ RSS की शाखा या सकल हिंदू समाज के आंदोलन की बात नहीं है, बल्कि हाल ही में वक्फ बोर्ड के नए कार्यालय के उद्घाटन के समय भी विरोध प्रदर्शन देखने को मिला। शिवसेना शिंदे गुट के नेता और रत्नागिरी के प्रभारी मंत्री उदय सामंत जब वक्फ बोर्ड के कार्यालय का उद्घाटन करने पहुंचे तो हिंदुत्व समर्थकों और भाजपा कार्यकर्ताओं ने काले झंडे दिखाकर और नारों से उनका विरोध किया। उन्होंने आरोप लगाया कि वक्फ बोर्ड की ओर से जमीनों पर कब्जा कर जिले का इस्लामीकरण करने की कोशिश की जा रही है। ये सारी घटनाएं महाराष्ट्र की राजनीतिक स्थिति के संदर्भ में हो रही है और इनका सीधा संबंध आगामी चुनाव से जोड़ा जा रहा है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, राज्य में सांप्रदायिक तनाव बढ़ता दिखाई दे रहा है। रत्नागिरी में हालिया घटनाओं से ये साफ हो जाता है कि भाजपा और उससे जुड़े संगठनों का एजेंडा अब और भी कट्टर होता जा रहा है। ये घटनाएं केवल यहाँ तक सीमित नहीं है। अगस्त के आखिरी सप्ताह में एक घृणास्पद अपराध सामने आया, जब महाराष्ट्र में ट्रेन में बहत्तर वर्षीय हाजी अशरफ पर हमला किया गया। यह घटना देश भर में आक्रोश का कारण बनी, लेकिन मुख्यधारा की मीडिया ने इस जिक्र तक नहीं किया। सवाल ये उठता है कि ऐसी खबरें क्यों दबाई जाती है, जबकि अन्य सांप्रदायिक मुद्दों पर हर रोज टीवी चैनलों पर बहस होती है। इसके अलावा आपको याद होगा कोल्हापुर के विशालगढ़ में हुई दंगल। उस दौरान मुस्लिम समाज के कुछ घर जो विशालगढ़ किले से सटे हुए हैं, उन घरों पर हिंदुत्ववादी भीड़ ने हमला कर दिया था। इसके अलावा भाजपा विधायक नितेश राणे की हालिया भड़काऊ बयानबाजी ने भी विवाद खड़ा कर दिया है। उन्होंने एक जनसभा में कहा कि अगर तुमने हमारे रामगिरी महाराज को नुकसान पहुंचाया तो हम मस्जिदों में घुसकर तुम्हें ढूंढ निकालेंगे, और आगे के शब्द मैं नहीं कहना चाहता। सवाल यह उठता है कि क्या नितेश राणे जैसे नेता कानून से ऊपर है और क्या ऐसे बयान आगामी चुनाव को ध्यान में रखकर दिए जा रहे हैं? राज्य के गृह मंत्री devendra fadnaVIS की भूमिका पर भी सवाल उठ रहे हैं। क्या वो अपनी पार्टी के नेताओं को ऐसे बयान देने से रोक पाएंगे या उन्हें शरण देते रहेंगे? रत्नागिरी के मामले पर भी नितेश राणे ने हिसाब करने की भाषा की और कोई शांति भरा संदेश नहीं दिया जैसे कि एक राजनेता से अपेक्षित होता है। हालांकि रत्नागिरी के एमएलए शिंदे गुट के बड़े नेता उदय सामंत हैं और पिछले कुछ दिनों से RSS का इनके खिलाफ प्रचार भी तेज हो गया है। यानी अपने हिंदुत्ववादी एजेंडे को आगे बढ़ाने महायुति के एक बड़े नेता का भी विरोध ये संगठनाएं कर रही है। इस तरह की घटनाएं और बयान केवल सांप्रदायिक ध्रुवीकरण को बढ़ावा देते हैं, जिसका सीधा असर राज्य के चुनाव पर पड़ सकता है। अब वो असर किस तरीके से पड़ेगा, देखना दिलचस्प होगा। आज मेरी तरफ से इतना ही। महाराष्ट्र चुनाव पर हमारी पैनी नज़र है। चुनाव से जुड़ी सभी खबरों के लिए देखते रहे The Wire.